हेलो तूझे आज हम इंडेफिनेट इंटेग्रेशन का लेक्चर तू स्टार्ट करेंगे लेक्चर नमबर वन में इंडेफिनेट इंटेग्रेशन के जितने भी fundamental फॉर्मले थे वह हमने सारे क्लियर कर लिया थे अच्छा जितनी पॉसिबल वराइटे वक्ष्टन्स थे वह सारे हमने उसमें discuss किये दे लेक्चर नमबर टू में हम integration का पहला method discuss करेगे जिसे हम बोलते है method of substitution substitution को समझने से पहले आपको उसके basic condition पर ध्यान देना पड़ेगा वो condition हम तीन cases से समझेगे इन तीनों cases में आप ध्यान से देखो कही ना कही function यहाँ पर यहाँ पर function तीनों में आपको कहीं ना कहीं दिख रहे हैं अलग-अलग form में यहाँ पर fx रिस्ट उपा रहने हैं यहाँ पर denominator में fx है यहाँ पर denominator में fx है लेकिन square root भी है अच्छा उसके साथ तीनों ही conditions में आप देखो fx पहले से exist कर रहा है fx यहाँ multiplication में numerator के अंदर ही है इधर भी numerator में इधर भी numerator में है तो जहाँ पर मेरा function का derivative पहले से question में exist कर रहा है वहाँ पर 99.9% substitution की possibility है कैसे लगाते हैं substitution वो मैं एक में पूरा आपको समझा दूगा आप बाकी ऐसा result आपको तीनों याद रखने है और फिर उसके बाद first page के बाद इस page number 2 से हम लगातार questions discuss करेगे ठीक है काफी बड़ी exercise है 7.2 ठीक है उसके जितने अलग-अलग type थे मैं आपको सारे cover करवा दूगा तो पहला type मैं आपको क्या बोलना चाहरा हूँ कि अगर question में function है और उसका derivative पहले से question में exist कर रहा है तो आप substitution कर सकते हो substitution यहाँ पर कैसे करोगे देखो मैं काम करता हूँ पहले तो इसका formula आपको बता देता हूँ कि अगर fx की power n का integration करना है और साथ में उसका derivative exist कर रहा है तो इसका integration का answer क्या आएगा आप लिखोगे fx whole power n plus 1 divided by n plus 1 plus c constant of integration तो आ नहीं है आपको मैं थोड़ा सा इसमें idea देता हूँ substitution कैसे करते हैं आप उस function को t ले लो और यहाँ पर हमने क्या किया dt by dx कर दिया derivative कर दिया with respect to x जो कि क्या हो जागा fx का derivative f dash x और अगर आप ध्यान से देखो यहाँ से आप dt की value निकाल सकते हो dt की value कैसे dx उपर चला गया multiplication में आपके पास dt की value आ गई f dash x into dx अगर मैं integral की बात करूं integral जिसका integration मुझे करना है उस case में fx को तो मैं देखो t ले चुको तो यह तो हो गया t raise to power n यह तो t raise to power n हो गया और f dash dx f dash dx किसमें चला गया dt मे क्या इसका integration हम नहीं कर सकते हैं आप t की power n का integration करना चाह रहे हो वह भी with respect to t तो properly हम इसका integration कर सकते हैं तो integration इसमें क्या बोलेगा t की power n plus 1 अब उन में n plus 1 plus c और जो आपने substitute किया होता है वो last में आपको convert back करना होता है कि t की जो original value थी आप substitute कर दो वापिस तो वो क्या हो जागा fx whole power n plus 1 divided by n plus 1 plus c यही तो था formula तो आपको यहाँ पर formula पर highlight करना है formula ध्यान रखना आपको ठीक है अच्छा इसकी अगर मैं बात करता हूँ अगर fx denominator में है और exactly same उसका derivative exactly जो derivative fx का वो exactly उपर पड़ा हुआ है numerator में का integration log t t को मैंने fx वापिस रख दिया अगर denominator में fx है denominator में fx और numerator में exactly same उसका derivative पड़ा हुआ है तो उस case में हम कुछ नहीं करते है log denominator लिख देते हैं मतलब log fx लिख देते हैं खतम denominator में square root of fx है और same उसका derivative exactly उपर रखा हुआ f-x तो उस case में हमारा integration करके क्या आता है to root fx plus c to root fx plus c यह तीनों as a result आपको यादोने चाहिए ठीक है तीनों और आपको बहुत ज्यादा easy होगा जब आप substitution को identify करने के बार directly formula लगा होतों काफी working easy हो करती है हमारी तो शुरू करते हैं बच्चों questions इसके starting basic से करेंगे बिल्कुल जैसे मैंने आपको बोला कि substitution का idea हमें कहां लगेगा कि आप देखो यहाँ पर कोई ऐसा function है जिसका derivative question में पहले से आपको दिख रहा है जैसे sin x का derivative तो cos x होता है यहाँ पर तो cos square x पड़ा हुआ है cos x का derivative minus sin x है cos x का derivative minus sin x है तो जिसका derivative आपको question में दिख रहा है आप उस function को t ले लोगे substitute कर दोगे दुबारा सुन लो जिस function का derivative question में पहले से आपको दिख रहा है जैसे cos x का derivative minus sin x आपको दिख रहा है तो आप उस function को substitute कर दोगे t अब working समझागे आप हम इसकी मैंने t ले लिया cos x और जैसे ही आप substitute करते हो बच्चों मुझे यहाँ पर derivative integration with respect to x है मतलब मेरा element of integration dx है जब मैं substitute कर रहा हो t तो मेरे पास element of integration dt होना चाहिए तो वो dt कैसे obtain करोगे भाई आप derivative करो with respect to x t को तो आपने क्या किया dt by dx cos x का derivative minus sin x हा गया तो यहाँ पर dt की value क्या दिख रही है आपको minus में sin x into में dx मानते हो अब question को i से denote कर दिया अगरो किसी भी integral को calculate करना है यह integral हो गया integration का sign same अब cos x को t ले चुके हो तो cos x क्या हुआ t square और बच्चों ध्यान से सुनो minus sin x और dx किस में चला गया minus sin x dx किस में चला गया dt मे यहाँ पर dt लिख दिया अब t square का integration हम जानते है t cube by 3 plus c अब यहाँ पर आके खुश मत हो जाना लास्ट में जो आप answer दोगे वह आप pure original variable में दोगे original variable हमारा क्या था x वाला था तो tklu cos x है तो tklu substitute करना मत भूलना बच्चों तो यहाँ पर मैंने क्या किया cos x का whole cube by 3 plus c तो यहाँ पर क्या आगया cos cube x by 3 plus c this is the final answer समझारी है बात substitution का base समझाया आपको base समझाया थीक है अच्छा अगर मैं बात करूँ तो कौन सा type है यह first type है न कि function पढ़ा हुआ fx की power n है और derivative साथ में पढ़ा हुआ था तो मुझे पहले ही पता था कि function की power एक increase हो जागी और वही विल्ली नीचे आएगी क्या बताया था मैं आपको कि fx की power क्या हो जाएगी n प्लस 1 directly लिखना चाहोगे तो आगे चलके बड़े questions में directly लिखेगे यह आना था न answer तो fx मेरे पास क्या था कॉसेक्स था जिसका derivative पढ़ा हुआ side में multiplication में तो क्या होगा कॉसेक्स की power n प्लस 1 n यहाँ पर 2 है तो क्वसेक्स की power 3 upon में 3 यह final answer है अब इसको भी अगर मैं identify करूँ तो directly पहले एक बार सोच लेते answer क्या है एक बार working करके फिर भी देखेगे जैसे नीचे देखो मैंने x3 प्लस 1 को देखा नीचे अगर x3 प्लस 1 है denominator में तो उसका derivative सोच ना जरा x3 प्लस 1 का derivative क्या होगा आपको पता है वो तो 3 x2 प्लस 0 उपर सेम exactly derivative उपर रखा हुआ है x3 प्लस 1 का exactly derivative उपर रखा हुआ है तो यह कौन सा type होगा type 2 उस case में हमने answer क्या सीखा था log fx मैं आप आप आपको answer दे भी रो directly log x3 प्लस 1 प्लस c कहने को यह answer आ गया ठीक है लेकिन अभी मैं आपको पूरी working के साथ समझा रहो जब बड़े-बड़े question होगे 4 marker जिसमें substitution आपको last में लगती भी दिखेगी end में solution के तो आप directly लिख देना कोई दिक्कत नहीं है starting में पर वही है कि base इसका समझो कि हमने क्या किया पहले उस function को t लेना होता है जिसका derivative question में exactly दिख रहा है तो इसका dt element of integration change करना पड़ेगा वह आ गया 3x square 1 का तो 0 हो गया तो dt की value क्या बन गई बच्चो 3x square dx उपर देखो exactly match हो गया मैंने फिर question को i से denote किया एक ही steps में आपको बोल रहा हो वही follow करना x cube plus 1 को मैंने t ले लिया तो देखो यहाँ पर न मैंने denominator में t लिखा अरे तो t किसी के नीचे तो होगा तो उपर 1 तो लगाओगे ऐसे हवा में तो यह लटका नीवा टी तो 1 upon t हो गया और आप बोलोगे 3x square dx कहा चला गया dt में 3x square dx किस में चला गया dt मे अब 1 upon t का integration क्या होता है आप बोलोगे log t log t plus c मानते हो ठीक है यहां तक अब t की जो original value थी वह convert back तो करोगे न आप तो x cube plus 1 plus c आप चेक करो यही था आंसर मैंने आपको जो type बता था उससे बता दिया था पर किस तरह से आया वो working मैंने पूरी clear कर दी यहापर ठीक है आगे बहुत सारे questions है यह तो बहुत basic है आपका substitution का देखते है और थोड़े से questions यहाँ पे देखो यहाँ पे अब थोड़ question में दिख रहा मुझे क्या मतला x plus 1 का derivative क्या होगा 1 तो उपर तो x है तो वो proper किसी type से match तो नहीं हो रहा और जो हमने fundamental formula पढ़े था उसमें भी ऐसा formula नहीं था तो यहाँ पर हमें थोड़ी से technique लगानी पढ़ती है वो यह है कि देखो अगर यह root ना होता अगर यह root ना होत हो जाता मला अगर यही चीज उपर होती without root तो बात बन सकती थी तो हमें ना problem क्या कर रहा है तो denominator की term with root problem कर रही है तो हमने क्या किया बच्च्च इसमें हमने क्या किया यह जो दो terms है ना जो separate नहीं हो पारी root की वज़ा से मैंने इसको t ले लिया मला कई बार ना आप substitution return trial पे पड़े ncrt का कोशन है यह सिरफ यह तो मैंने इसको t लिया ठीक है समझते कैसे करेंगे क्योंकि square root के अंदर अगर है दो terms है तो separate नहीं हो पारा numerator के साथ तो मैंने इसका derivative किया तो dt एक काम करते है एक second यहाँ पे t की value x plus 1 आई ना तो यहाँ पे आप क्या करो x की value निकाल के रख लो x की value आगई t minus 1 यह लोग नीचे ही कर लेते हैं x की value आगई t minus 1 ठीक है और अगर अब मैं जैसे x की value t minus 1 है मैं dx upon dt निकालू या dt upon dx निकालू dt और dx का relation तो मिली जाएगा ना मैंने इसमें क्या कर दिया differentiate कर दिया with respect to t अच्छा उपर वाली टर्म को भी आप with respect to x differentiate कर सकते हो तो मैंने इसमें अगर dx by dt किया तो t का तो 1 हो गया और 1 का 0 हो गया तो dx by dt मेरे पास क्या value आगई 1 आगई तो dx किसके equal हो गया यह तो dt के equal हो गया dx और dt डारेक्टली आपस में replace हो जाएगे अब अब integral मैंने consider किया integration का sign same x की value क्या आ चुकी है t-1 numerator के अंदर x की value आ चुकी है t-1 denominator में denominator में x plus 1 को अगर आप t ले चुके हो तो नीचे क्या रहा गया root t root t जो मेरा function पूरा t में आ गया element of integration भी t में होना चाहिए तो यहाँ पर dx की जगा dt लिख दू यह value निकाल चुके dx तो dt के equal है अब देखो यह एक ऐसी form बन गे जो हमने पर देखो solve करना चाहूं तो t by root 2 is root t अभी integration नहीं कर रहे तो basic exponents को concept लगाया और यह इसको कैसे करें अब अगले step में करते काम करते power rule अगले step में लगाएगे यहाँ पर मैंने लिख दिया t raised to power 1 by 2 इसे लिख दिया t की पार minus 1 by 2 अच्छा इसका ऐसे result मेरे पास है वैसे लगा दूँ चलो directly लगाते देखते हैं पिछले lecture कितना याद है आप लोग को चलो root t का integration देखो root t का मतलब क्या t की power 1 by 2 है भाई t की power 1 by 2 है तो उसका integration क्या होगा t की power 3 by 2 divided by 3 by 2 और इसका देखते कितनों का याद है 1 upon root t का integration क्या होगा मैंने लिखवाया था as a special result लिखवाया था type 1 में 1 upon root x का integration 2 root x तो 1 upon root t का integration 2 root t plus c final working में क्या करेगे देखो ये तो 2 by 3 उप़र आ ही जाएगा है ना ये 2 उप़र आ गया t में answer थोड़ी छोड़ोगे आप t की जो original value वो रखोगे ना t की value कितनी है x plus 1 whole power 3 by 2 minus में 2 under root x plus 1 plus c ये है situation ठीक है तो ये substitution का देखो एक और type है जिसमें जो element आपको तंग कर रहा था जिसकी वज़ा से आप integration के बारे में कुछ भी नहीं सोच पा रहे थे आपने उसी को t ले लिया और उसी पर काम करना शुरू किया तो simplification करने के बाद क्या मिला हमें integrable form मिल गई तो ये चीज़े कैसे आएगी जितनी practice करोगे जितने ज़्यादा questions देखो कि आप आपका भी directly substitute हो रहा है क्या कुछ? directly तो नहीं हो रहा है क्योंकि log x का derivative बच्चो 1 upon x होता है और यहाँ पे x plus x log x रखा हुआ है अगर एक step अगर आप हिम्मत करके एक step इसमें ले लो कि x common ले लिया 1 plus log x ऐसे तो अब अगर आप इसको बात करोगी इसका derivative यह रखा हुआ है directly करने की कोशिश करूँ मैं अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ बच्चो 1 by x और नीचे 1 plus log x directly करने की कोशिश करूँ फॉर्मले से जो मैंने type 2 लिखवाया था नीचे fx है नीचे आपके पास क्या है fx है 1 plus log x इसका derivative करना 1 का तो 0 हो गया log x का 1 by x उपपर f-x पढ़ा हुआ है तो इसका क्या type पढ़ा था हमने log fx log fx plus c यह पढ़ा था हमने तो मेरे पास answer क्या आ रहा है log to the base e fx यह पूरा है 1 plus log x plus c क्या कहतो कैसा लगा डिरेक्ट्ली मैंने टाइप टू अपलाई कर दिया कि सेकेंड वाला जो रिजल्ट था अच्छा अगर मैं कहरो कि वर्किंग मानलो डिरेक्ट्ली कर दी तो आप लोग कंफ्यूज मत होना अभी पीछे सिखाया तो भाई इसको टी ले लो इसको टी ले लो इसका रहे हैं समझ गयाना यह टी लगा के कर लो अगर मन में डाउट है तो कुछ इसको टी ले लो डी टी निकालो पूरा वन अपॉन टी बचेगा डी टी वर अपॉन टी टी ठीक है और वन अपॉन टी का इंटेशन लोग टी होता है टी की वेल्यू वापिस रगती है अब जो हुए वाला पार्ट पड़ा है ना ब्ätta तो हमने टाइप प्र में कर लिया था वैसे में कर लिया था हमने क्या सीख़ा था कि पावर बंउट यूग को समय तो आपको ax plus b की power 1 upon 2 दिख रही है आपको तो हम यहाँ पर क्या सीख रहे थे कि power एक increase हो जाएगी 3 by 2 अपन में 3 by 2 तो है और x का coefficient डिवाइड कर देता है यह चीज मैंने आपको last lecture में बहुत सिखाई थी लेकिन कोई reason नहीं था ना उस तरह में आपके पास आपको जब बोला आपने मान लिया कि भाई x का जो coefficient है उससे divide कर दो लेकिन यह चीज कैसे होती है यह substitution आपको explain करता है उस तरह में substitution नहीं बढ़ रहे थे ना तो directly मैंने सिर्फ आपको result बताया था कि भाई x का जो coefficient है उसससे divide करना मत भूलना आपने वो बात याद कर ली थे क्योंकि बहुत सारे questions हमने देखा था यहाँ पे यह result कैसे valid होगा कह रहा है कि भाई square root of x होता square root of x होता तो मैं directly solve कर देता power rule लगा के लेकिन root के अंदर तो ax plus b है अब इसमें तो रटने वाली बात है ने भाई a से divide कर दो कहना रुको verify करके देखते है root के अंदर जो भी अलग सी value दिख रही है आपको जो आपको direct result apply करने से रो करी है उसको t ले लो जैसे हमने पीछे वाले question में किया था जो problem creating element है उसी को t ले लो भाई हमने इसको क्या क्या t ले लिया लो a x plus b element of integration change करना है dt by dx कर दिया जो करते आ रहे है a x का 1 हो गया b का 0 हो गया तो यहाँ पर dt by dx कितना दिख रहा है आपको a दिख रहा है अब मेरी बात सुनो यहाँ पर dx की value निकालो तो क्या होगी dt के नीचे यहाँ पर a आ जाएगा और dx मिल गया बोलो बच्चो dx उपर a नीचे अब integral पर आ गए यहाँ पर इस पूरे को क्या लिया आपने इस पूरे को क्या लिया है t तो यह तो हो गया root t यह हो गया root t और dx के लिए कितनी है dt by a अच्छा a constant है बाहर आ गया और root t का integration अब करें t के पार 1 by 2 का integration क्या होने वाल है t raised to 3 by 2 divided by 3 by 2 प्लस c देखो अपने आप a division में आ रहा है न अपने आप a division में आ रहा है तो इस वजह से इस working को अगर मैं follow करता हूँ तो a division में आ रहा है जिसको as a result हम याद करके directly apply करते है क्योंकि अब मैं बताता हूँ substitution बहुत ही ज़्यादा basic exercise है एक मनला one marker question इसमें शायद कभी आजा तो आजा है otherwise ये exercise throughout the chapter use होती है बड़े questions में last में जब working होगी तो वह substitution करवा रहा होगा आपको जो कि आप directly कर देते हो ठीक है AX plus B whole power 3 by 2 plus C यार यही तो था पीछे अभी answer जो मैं निकाल रहा था directly अगर आप करते हो थे क्यों होता है AX plus B की power 3 by 2 upon में 3 by 2 और upon में A वही तो answer है directly आपने याद कर लिया था result exact मतलब जो इसकी explanation थी उस result की वह substitution method से आती है बाहर हुआ clear ठीक है यह सारे हलके-फलके question है एक-एक बार अपने हाद से practice कर लेना आगे चलके थोड़े और अच्छे questions आपको मिलेगे यह भी कुछ NCRT के ही है इसमें क्या हो पा रहा है देखो दिक्कत कहा लग रही है directly कुछ हो पा रहा है है को दिक्कत है इसमें X under root X plus 2 इसका integration करने है तो इसमें भी देखो क्या हो रहा है कि अगर यह ऐसे होता न root X, X plus 2 तो आप बहुत खुश हो जाते exercise 1 का part है यह यह इससे भी multiply होगा यह इससे भी multiply होगा problem क्या आ रही है problem क्या आ रही है कि भाई X plus 2 है और यह X है अब यह X कोई multiply तो होगा यह अंदर तो root के अंदर यह जो दो terms है यह problem कर रही है अगर root के बाहर दो terms होती है तो ठीक था महलों root के अंदर दो terms और बाहर एक term without root वो problem है तो हमने क्या किया root के अंदर जो term है उसको पहले की तरह T ले लिया ऐसा same question किया है हमने जिसमें क्या था X upon में root X plus 1 था तो भी root के अंदर वाली चीज को हमने T ले लिया था इसमां multiplication में था भी T ले लो अब तो थोड़ा सा idea लगना शुरू हो गया dt by dx कर दू डिरेक्ली dt by dx यह हो गया 1 plus 0 ठीक है भाई तो dt की value कितनी आगई dx के equal आगई अच्छा यहां से यहां से मैंने X की value निकाल के रख लिए T माइनस में 2 यहां से X की value मिलके T माइनस में 2 अच्छा आप dt by dx करो यह X की value निकाल के dx by dt करो बात तो ही कि रहेगी dx equal to dt ही आएगा इंटिग्रल पर आजाओ अब मैं यह लो X की value क्या निकाल चुके आप X की value T माइनस 2 और root X प्लस 2 root X प्लस 2 कितना है root of T dx की जग़ा कितना है dt भाई dx की जग़ा dt है अब अब क्या करें अब देखो single term है root में और 2 term है बीच में minus में तो हमने क्या किया T into root T और minus 2 into root T ऐसे question था हमने first lecture में भर के किया है कोई दिक्कत नहीं है तो इसका अगर मैं basic exponents का concept लगाओ T की power 1 T की power 1 by 2 तो overall T की power 3 by 2 हो गया minus 2 T की power 1 by 1 by 2 इस पूरे का integration होना है अब integration क्या कहता है power एक increase हो जाएगी वही value नीचे आएगी तो 3 by 2 में 1 अगर increase करते है तो 5 by 2 आएगा अपोन में 5 by 2 minus में 2 इसका क्या होगा 3 by 2 अपोन में 3 by 2 plus C T में तो answer हम नहीं छोड़ सकते तो T की original value X plus 2 है तो उसको लिखना पड़ेगा इसमें मैंने इसको ऐसे लिख जा 2 by 5 T की value X plus 2 whole power 5 by 2 ठीक चल रहा है अच्छा 2 ऊपर चला गया तो minus 4 by 3 यहाँ पर क्या आगया X plus 2 की power 3 by 2 plus C बताओ दिक्कत तो नहीं है easy तो है यह भी ठीक है clear यह सब वर्किंग तो हमने फिर्स लेक्चर में भी की थी ना इसमें देखो इसमें इसका derivative देखना 2X plus 1 अगर मैं 2 common ले लो तो derivative पड़ा होगा है महला let करने का जो base था substitute करने का जो base था इसमें satisfy हो रहा है इसमें satisfy कैसे हो रहा है पहला step यह ले लिया कि 2 common ले लिया 2X plus 1 ऐसे under root X का square plus X plus 1 dx इसमें इसमें मैंने इस root के अंदर वाली term को as a function मानके मैंने T substitute कर दिया क्योंकि इसका derivative साथ में question में पड़ा होगा है substitute किसे गरते हम उस function को substitute करते हैं जिसका derivative question में पहले से दिख रहा हुआ हमें तो X square plus X plus 1 का derivative जो की 2X plus 1 होता है question में पड़ा हुआ है पहले से तो मैंने अब क्या किया इसमें dt by dx किया वच्चो dt by dx यह कितना आ गया 2X plus 1 dx उपपर चला गया तो dt element की value आपके आ गया 2X plus 1 dx अब हम आ गए integration पर integration का sign लगा दिया अब देखो 2X plus 1 dx 2X plus 1 dx use हो जाएगा dt में जो number बचा 2 वो manage हो सकता है जो numbers होते हैं ना constant number वो manage आप कर सकते हो जैसे 2 को तो 2 रखा अच्छा इस पूरे को t ले लिया तो यह root t हो गया और 2X plus 1 dx किसमें चला गया dt में इसका integration हो नहीं जाएगा क्या हो गया कैसे 2 बाहर यह कितना हो आजागा t की पार 1 by 2 integration होना है लो भाई कर दिया integration कितना होगा power एक बढ़ गई और वो ही power नीचे आ गई प्लस C final answer क्या लिख किया अब 2 उपर चला गया 4 by 3 4 by 3 t की original value x square plus x plus 1 उसकी power 3 by 2 x square plus x plus 1 whole power 3 by 2 plus C कोई doubt ठीक देखना चाहो देख लो एक बार पढ़ लो फिर आगे बढ़ते हैं ठीक है post करके एक बार देख लो जो working है आपकी आगे देरे देरे करके देखो questions का level बढ़ रहा है देरे देरे करके ठीक है तो last questions तो बहुत ही अच्छे है जिसमें आपको दिखे गए नहीं कि शुरू में कि integration लगनी कैसे है और substitution लगनी कैसे है देखते है चलो सारे questions cover करेगे यह easy है यह वाला तो easy है क्योंकि 1 plus ex ex तो सबसे जादा शरीफ function होता है बहुत बार हम बात कर चुके है कि भाई 1 plus ex का derivative क्योंगा ex question में पहले से दिखे रहे है तो भाई हमने क्या किया अब बिना रुके इसको तो ले लिया t speed में इसको तो ले लिया t तो dt by dx क्या दिख रहे है आप बोलोगे जी ex ही तो आये तो यहाँ पे एक line बचाओ dt की value क्या दिख रही है आप बोलोगे ex और dx ठीक है बढ़ाए थोड़ी से speed यहाँ पे 1 plus ex को t ले लिया तो यह तो t square हो गया अब यह हवा में थोड़ी लटकेगा 1 upon में 1 upon में t square ex dx किसमें चला गया ex dx किसमें चला गया dt में फिर मैंने बोला था कि 1 upon t square एक ऐसा standard integral है जिसका answer आपको याद होना चाहिए 1 upon t square का integration होता है minus 1 by t plus c अगर नहीं मान रहा हो आपका तो भाई 1 upon t square को आप ऐसे करके करो कि t की पार minus 2 dt है ना और ultimately यही आएगा मैंने last lecture में बोला था as a standard result इसको याद कर लो ठीक है तो अब वैसे तो power rule ही लगाया time जितना बचा सकते बचाओ ना t की value 1 plus e raise to power x plus c खतम इतना simple question इतना simple next में आप खुश सोच लो पहले substitute क्या करे किसको गरे substitute मैं एक format थोड़ा सा change करके लिख दिया तो इसमें जैसे यह cube root है तो यह मुझे जो दिख रहा है cos square x की power मैंने 1 upon 3 करके लिख दिया ऐसे है ना यह into में sin x है सोच लिया ना किसको लेना है t किसको लूँ अच्छा एक step और मैंने बढ़ा दिया आपके लिए cos 2 by 3 x into में sin x और ऐसे number manage हो सकते है functions match होने चाहिए मैंने क्या किया इसमें मैंने क्या किया t ले लिया cos x को तो dt by dx क्या बना आपने बोला जी sin x नहीं बना यह तो minus sin x बना तो मैंने आपको एक बात बोली है कि भाई minus और ऐसे tension लेन के जूरत नहीं है minus को तो तुम dt को दे दो माइनस dt के पास आ गया और यह dx उपर गया तो sin x dx तो match कर गया क्या कहते हो sin x dx क्या हो गया minus dt तो minus तो manage हो जाएगा कैसे manage होगा integral उठाया दुबारा से cos x को आपने t लिया तो यह तो बन गया t raise to part 2 by 3 और यह sin x dx बन गया minus dt अरे तो minus तो आ गया बाहर minus तो बाहर आ गया integration से t की power 2 by 3 t की power 2 by 3 का अगर integration कर रहे हो तो क्या होगा plus 1 upon में 2 by 3 plus 1 lcm लेके क्या आ रहे 5 by 3 t raise to part 5 by 3 upon में 5 by 3 plus c ठीक है 3 उपर आ गया 5 नीचे minus 3 by 5 t की original value वापिस रख देगे हम answer कभी t में मत छोड़ना minus 3 by 5 ठीक है minus 3 by 5 t की original कितनी है cause x है और power 5 by 3 plus c final answer अलग-अलग तरह की possibilities कब कैसे लेट करना है जितने questions आप सुनोगे खुद practice करोगे बहुत easy लगेगा यह सब ठीक है बहुत easy है यह आगे देखते है यह देखो log 1 plus 1 by x और denominator में x multiplied by 1 plus x किसे करे substitute किसे करे देखो x into 1 plus x अगर मैं इसका bracket कोल दूना तो x plus x क्योर होगा x plus x क्योर के derivative होगा 1 plus 2x match नहीं हो रहा फिर log 1 plus 1 by x मैंने कहा ना जब first जाओ hit and trial करके देखो जैसे मैं क्या कर रहा हूँ मैंने bracket multiply करे x plus x क्योर मैं करके देख रहा हूँ derivative करके देख रहा हूँ कि भाई 2x plus 1 आ रहा है match नहीं हुआ फायदा नहीं है numerator को करके देख रहा हूँ एक ही possibility बची है तो मैं लिख रहा हूँ ठीक है let मैंने ले लिए t is equal to log करके देखते हैं नहीं होगा था फिर कुछ और शोचेगे तो दो ही possibility दी एक possibility हमने हवा में सोच ली वह होनी रही दूसरी यहाँ पर करके देख रहा है dt by dx करा dt by dx करा तो पहले तो log का one upon x का derivative यह होता है dt by dx चल रहाए अभी तो यहाँ पर हमने क्या किया जी यह ऐल्सिम ले लिया यहाँ पर हमने ऐल्सिम ले लिया तो यह तो बन गया x plus 1 और यह बन गया माइनस 1 बाइक स्कूर जितना जल्दी कर सकते हो कर लो आप ठीक है कोई रुकने की जुरत नहीं है मैं तो एक एक स्टेप करके दिखा रहो कि बाइट चंस करते करते कोई बच्चा गलती कर जाए तो उसे पता चल जाए क्या गलती हुई है Culture यह तो इतना कोई explain करता नहीं मतलá अब डिरेटट लेंश ओगये से एक्स उपर एकस प्लस वन और 2019 साथ एक और najस जो कि मैच हो है denominator से x plus 1 के साथ 1x x plus 1 के साथ 1x तुम को माइनस आ रहे हैं बता दिया माइनस मैनेज हो जाता है माइनस को मैंने भेज दिया इधर माइनस को भेज दिया मैंने इधर dt के पास यह बना dx upon में x plus 1 into में x integral पे आ गए इंटिग्रल पे आ गए इस पूरे को क्या ले लिया टी इस पूरे को ले लिया टी dx upon में x into 1 plus x dx upon में x into 1 plus x की value कितनी है जी माइनस dt अरे माइनस तो मैनेज हो ही जाएगा t dt integration of t t square by 2 plus c t की original value minus 1 by 2 को side में रखा log 1 plus 1 by x इस पूरे का whole square plus c आंसर बड़ा जीप साथ है कोई घबराने की जूरत नहीं है working बिल्कुल ठीक है हमारी substitution उसको substitute करो जिसका derivative question में आपको पर दिख रहा है denominator को करके देखा मैंने मुझे नहीं देखा obviously मैं इसका derivative करके log थुड़े obtain कर लूगा हाँ log का derivative किया पूरे angle के साथ उसके तो भाई करते करते वो expression match हो गया जो denominator में पढ़ा था तो त्राइ करके देखना बड़ेगा आपको और देखते है चलो यह NCRT के यह question आपका 7.2 का इसमें भी आप बोलोगे कि directly मैं कुछ कर लू substitute नहीं होगा ना e की पावर 2x प्लस 1 का अगर मैं derivative करते हो तो e की पावर 2x into 2R तो सिरफ e की पावर 2x अलग से थोड़ी दिख रहे है बीच में जो मैं सिखार हो प्लीज सीखो आपको पता चलेगा कि ऐसा क्यू हुआ फर्स टाइम नहीं सोच पाता बच्चा उसको पहले एक बाद समझना पढ़ता कि अच्छा है इस वज़ा से करा जा रहे है और यह क्या किया जा रहे है e raise to par x से numerator और denominator को divide कर रहे हैं देखे ज़रा क्या benefit होने वाले है e raise to par 2x minus 1 divided by e raise to par x divide ठीक है divide यह जो था divide मैंने ऐसे लगा दिया और e raise to par 2x plus 1 divided by e x लो बच्चो ठीक चल रहे है यहां तक अब separate किया मैं तो एक एक चीज़ करके दिखा रहो देखो आपको आप directly लिखना चाहो लिख सकते हो यह मैंने ऐसे separate कर दिया ठीक है denominator पर भी यही हरकत है same लो बच्चो clear अब e raise to par 2x divided by e x e की power x हो गया 1 upon e x को मैं e minus x लिख सकता हूं divided by main divide को फिर लिख दिया e to x divided by e x e x हो गया और इसको मैं लिख दिया प्लस e minus x भाई अब इसका derivative देखो उपर रखा हुआ है कर देता हूं मैं फिर भी वैसे हो था आप लिख सकते हो log denominator directly log f x लिख सकते हो otherwise कैसे आया यह लोग मन में doubt ना रहे आपका t ले लिया मैंने denominator को denominator को क्यों लिया करके दिखा रहा हूं मैं देखो numerator मैं चोगा exactly dt by dx करा e x बेचारा तो e x ही रहेगा derivative में e minus x का करा तो e minus x chain rule से minus x का minus 1 तो dt की value क्या बन गई e x माइनस में e minus x into में dx इंटिग्रल पर आ जाओ इंटिग्रल पर यह आई ही तो चल रहा है भाई इसको t ले लिया यह पूरा dt मे चला गया तो one upon में तो लिखो गई ना आप इसे one upon t यहापे dt आ गया one upon t का integration log t plus c t की value रखना मत भूलना e की power x plus e की power minus x plus c यह answer आपका तो यह जो किया उस form में बनाने के लिए कि जिससे आपको function और derivative include हो जाए question में दोनों अभी तक ऐसी वाली form देखते आ रहे थे ना कि इसमें function और derivative दिख रहा था इसमें initially मुझे एक working करनी पड़ी अलग से जिससे यह form में आया substitution की तो यह चीज थोड़ी सी practice से आपको बता चलेगी कि कहां पर किस से divide multiply करना है सुनो अभी और सुनो और भी questions है थोड़ा और idea लगना शुरू हो जागा आपको हिम्मत रखके सुनते रो बस यह easy है यह easy है क्योंकि इसमें देखो hint मिल रहा है अब क्या करें अब क्या करें मैं अगर इस पूरे को टी ले लो denominator को क्यों कि देखो उसी को लेते ना जिसका derivative question में हो तो इसको वन माइनस तो वैसे जीरो हो जागा तो मैंने पूरे bracket को ही टी ले लिया तो मैंने यहापर क्या क्या टी ले लिया वन माइनस में tan x ऐसे तो भाई dt by dx क्या बना वन का तो आपने बोले जी जीरो हो गया माइनस तो रहेगा tan x का बन गया 6 square x आप बोलो के 6 square x चाहिए मुझे सिरफ तो माइनस हमने भेज दिया dt के पास और 6 square x के पास आगया dx इंटीग्रल क्या बना आ कि वना इंटीग्रै वह इस पूरे को टीलिया तो रही इसको बन गया 6 square x dx किसमें चला इस देखो ये क्या बाना टी स्क्वएर और यह किसमें चला गया माइनस डीटी में फिर होई बात कि भाई ह्वा में थोड़ी लटकाएगा वन लगा दो वन एपों टी टी उigor माइनस माइनस बहार गया one upon t square का integration देखो मैंने का था बहुत बार use होगा one upon t square integration दो थिन बार तो इसी class में use हो गया one upon t sqr integration minus one by T क्या लगा होगे minus one by T plus C minus one by T plus C तो integral कितना आ गया one by T plus C T को रखना मत भूलना ओरिजनल वैल्यू टी की रखना मत भूलना ये लो ठीक है छोटे-छोटे कोश्चन है यह सम्में अलग-अलग थोड़ा-थोड़ा कॉंसेप्ट हम लगा रहे हैं और देखो ये देखो क्या गरें इसमें देखो रूट 10X divided by sinX और cosX है initially तो बात नहीं बन रही देखने से कि कुछ substitute कर दो बात बन जाए आप बोलोगे कि sinX का derivative तो cosX है लेकिन tanX को क्या करेगे तो मला substitute तब करते हैं न जब भाई function का exactly derivative पढ़ा हो बाकी constant बगरा हो जोसको हम manage कर लेगे ऐसे अलग से एक और extra function पढ़ा हुआ तो बात नहीं बनेगी substitution से तो tanX के साथ 6X मैच हो सकता है derivative में है ना तो यहाँ पे मैंने क्या किया देखो बड़ा अच्छा question नहीं है NCRT का यह exercise का मैंने क्या किया first step इसमें पहले तो question पूरा copy किया cosX से divide दूर की सोच के चल रहा हूँ मैं tanX का root है तो भाई यह tanX बन गया sin upon cause यह tan बन गया और cause और cause cos square X sex square X बन जागा बात समझाई तो यह root tanX तो था ही चलो अब उन में यह पूरा tanX बन गया यह जो cos square X है यह उपर लिख दिया मैंने sex square X बहुत बढ़िया ठीक है जी अब root tanX upon tanX root tanX upon tanX कितना हो गया 1 by root tanX अरे इतना मैस तो आता भाई root 2 by 2 क्या होता है रेस्टलाइस कर लोगे तो 1 by root 2 ही तो होगा है ना root tanX by tanX क्या हो गया 1 by root tanX अच्छा यह into मैं sex square X पता कौन सा टाइप बन रहा है type 3 जो हमने पढ़ा था type 3 type 3 क्या पढ़ा था याद दिलाओ f-x उपपर root fx नीचे integration करूगा तो क्या आएगा 2 root fx तब मैंने proof नहीं करवाया था तो आप लिखना चाहो तो directly पता है तो इसका आणसर आ रहा है 2 root tanX आणसर आ रहा है directly करके दिखा दो आपको substitute उसे करते हैं जिसका derivative पढ़ा होता है तो हमने क्या किया यहापर हमने यहापर क्या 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 t ले लिए tanX को t ले लिए tanX को तो dt by dx मेरे पास क्या आगया आपने बोले जी यह तो six square x आ गया ठीक है जी तो dt की value कितनी बन गई six square x dx बन गई integral पे आ गए हम अब देखो ज़रा integral पे यह तो root t हो गया यह six square x dx dt बन गया यह तो बन गया root t अप उपर तो one है dt one by root t का integration one by root x का integration क्या था two root x two root t plus c और t आपका tan x है बता ही था मैंने आपको वही साफ directly सोच ले सकते थे इस वाले result से two root tan x answer आ रहा उस result से ठीक है almost तीनों ही type use हो गए मरे ख्याल से अभी तक तीनों ही use हो गए बड़ा चोबशन है तो क्या करें इसमें किसको t ले किसको लेटी x cube को लेगे तो three x square कोई फायदा नहीं है one plus x की power eight को लिया तो eight x raise to pass seven कोई फायदा नहीं है sign का derivative course होता है कोई फायदा नहीं है tan inverse x की power four तो उसमें एक हिंट मिल रहा है कि x की power four का four x cube होता है तो x cube तो पढ़ा हुआ है four manage कर लेगे और tan inverse x की power four अब बहुत ज़्यादा हिंट मिला हमें कैसे कि मैं अगर इसको t ले लू tan inverse x raise to power four पूरा इसे ले लू तो भाई dty by dx पता है इसका क्या होता है tan inverse x का derivative क्या होता है tan inverse x का derivative one upon में one plus x का square तो one upon में one plus x four का square अरे x तो मेरे x रिस्ट पाइब 4 है ना तो one upon में one plus x की power two chain rule से chain rule से x की power four कभी तो गरोगे four x cube चलो आगे देखते हैं dty by dx उपर आ गया four x cube denominator में आ गया one plus x की power eight अब बड़ा अच्छा लग रहा हमें ये पूरा match हो गया ये पूरा match हो गया match क्या नहीं हो रहा four number वगयरा तो मैनेज कर सकते है बात मैं बहुत बारे बोल चुका हूँ dt के नीचे four को ले आओ और x cube one plus x की power eight dx एक साथ मालब पता है देखो x cube one plus x की power eight और dx ये सब चले गए dt by four में integration integration of देखो ये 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 सब गया sine ये पूरा t है sine ये पूरा t क्या बना sine t और ये सारा x cube one plus x की power eight dx किसमें चला गया dt by four dt by four कितना बड़ा expression था और क्या दिख रहा बता हो में सामने one by four बाहर constant sine t का integration करना है मुझे sine t का integration क्या है भाई minus में cos 3 formula आपको याद कर नहीं है कोई shortcut नहीं है उसका minus one by four cos t की value कितनी थी बहुत ही बढ़िया value tan inverse x raise to power four plus c मज़ा आ गया सही है देखने में क्या लग रहा था और निकला क्या कुछ भी नहीं है इसमें substitution सही पकड़ दी ना तो बहुत अराम से solve हो जाते है questions क्या करें O part ठीक है कर दू directly directly सोच पा रहे हो क्या दिख रहा है इसका derivative देखना x की पावर 10 x की पावर 10 और 10 की पावर x का वैसे तो देखो दिख रहा है log denominator दिख रहा है ये सबको फिर भी दिल की तसल्ली के लिए 10 x 9 10 की पावर x का 10 की पावर x log 10 देखना exactly numerator में पढ़ा हुए same कोई चीज एक्स्ट्रा नहीं है same पढ़ा हुए तो भाई लगा रहे है अब तो integration का answer क्या है क्या लगा है log fx shortcut मार दिया log fx fx क्या है denominator में पढ़ा हुए खतम कौन सी property लगी है नीचे fx उपर exactly f'x पढ़ा हुए तो क्या होता है log fx ये लगा है ठीक है खुछ समझ गए आप अब तो हो गए काफी question इस तरह के है ना दो तिन question हो रहे है बस छोटे छोटे देख लो हाँ नहीं छोटे छोटे तो नहीं है इन में थोड़ा सोचना पड़ेगा last कर तीन question बचे है ये भी समझ लो बच्चो काफे technical question सही है इसमें substitution नहीं लगेगी substitution इसमें नहीं लग रही मतला sin x का derivative cos x दिखता है ना cos x का derivative sin x दिखता है तो उसमें कुछ बनेगा नहीं फिर भी square है ना दोनों पे तो इसमें ना मैं एक special ऐसे ही करवार होगी है तो इसमें trick क्या लगाएगे one को उपर जो one है ना उसको मैंने लिख दिया sin square x plus cos square x अब लग रहा था बस दोखा है आप इसको बस ऐसे ही करने की कोशिश करो देखते क्या होगा sin square x के नीचे denominator में ये दोनों आ गए directly लिखना चाहता है तो सिरफ cos square x लिख लो इदर sin square x लिख लो अभी मैं पूरा लिख दे तो ये लो ऐसे parts भी कर दिया क्या कहते हो अब ये cancel होगा one upon में cos square x और ये cancel होगा one upon में sin square x substitution नहीं लगी इसमें ये ता ऐसे ही हो गया one upon में cos square x क्या बना आपके पास क्या बना one upon cos square x 6 square x और one upon sin square x क्या बना cos square x ये तो direct formula लग गए direct formula है sex square x का integration बत्चो tan x होता है cos square x का क्या होता है minus में cortex plus c ये तो ऐसे होगा हटाओ substitution नहीं लगी इसमें लग रहा था कि साथ sin x का derivative cos x loop cos x का derivative sin x loop कोई फायदा नहीं होगी कि दोनों पे square है ना हटेगा नहीं वो पूरी तरह से तो ये इसका best option है करने का solve ठीक है चलो दो कोशन और देख लो बच्चो देखो ऐसा वाला case तो मैं देखो करवा चुक हो इसमें बस थोड़ी से solving जादा है तो मैंने कोशन last में लिया है ऐसा case हम कर चुके है कि देखो x plus 2 है ठीक है ये case हम शुरू में देख चुके है पर solving थोड़ी सी जादा है तो मैंने यहाँ पर अलग से लिया है इसको यहाँ से मैं x की value निकालने की कोशिश करूँ तो value क्या बनेगी आप बोलो के t-5 is equal to 3x और t-5 by 3 is equal to x ये value निकाल के रख ली ठीक है बाद में काम आएगी और यहाँ पर dt by dx अगर मैं करूँ हाथो हाथ तो 3 into 1 plus 0 मतलब इतना जादा मैं कर देता हो जुरत नहीं है ये भी वैसे तो directly आप dt equal to 3 dx लिखोगे और आप ये भी कर सकते हो कि dt by 3 is dx मैं जा रहो integral पर directly अब integral में question लिख ले तो पहले x plus 2 under root 3 x plus 5 dx पूरा लिख लिया तो x plus 2 देखो इसमें x की value मैं निकाल चुक हो x की जगा मैं value लिख रहो t minus में 5 by 3 plus 2 ये तो अपना एक bracket था ही root 3 x plus 5 ये हो चुका root t dx की value dt by 3 ठीक चल रहा है यहाँ पर lc m की possibility दिख रही है चलो lc m ले लेते है ठीक है यहाँ पर हमने lc m ले लिया lc m लिया 3 तो कितना हो गया ये t minus 5 plus 6 ठीक है ये हो गया root t dt by 3 अब हो जाएगा आपसे अच्छा 3 और 3 constant 9 बहार आगए 1 by 9 बहार आगए ये क्या बचा minus 5 plus 6 t plus 1 root t dt बचा सिरफ अब अब तो हो जाएगा root t अंदर multiply होगा दोनों में तो लिख दो directly t और root t क्या होगा t क्या होगा t की power 3 by 2 directly ले लिया 1 को root t से क्या तो t की power 1 by 2 dt integral 1 by 9 इसका integration क्या होगा t की power 5 by 2 by 5 by 2 t की power 5 by 2 by 5 by 2 यहापर t की power 1 by 2 क्या देगा t की power 3 by 2 by 3 by 2 plus c हो गया integration तो है ना अच्छा जादा जादा क्या होगा 2 by 5 2 by 3 2 common ले लिया मैंने 2 common ले लिया बहार आगया 2 by 9 यह t की value क्या थी originally 3x plus 5 तो 3x plus 5 whole power 5 by 2 upon में इसका 5 तो बचा यह जो upon वाला 2 था इधर आया upon वाला 2 इधर आया 2 common ले लिया बाहर आगया वो यहाँ पे भी t के value तो 3x plus 5 ही है 3 by 2 upon में 3 plus c यह लो बच्छो ठीक है तो यह case हम कर चुके है कि इसको ऐसे let करना है लेकिन थोड़ी सी solving जाता हो गई तो मैंने last में ले लिया इसको solve करने के लिए ठीक है last question देखे बस एक last question हो रहा बच्छो बड़ा अच्छा question है वो ठीक है miscellaneous में ऐसे question आपको दिये हुए sin 2x आ गया और नीचे a square sin square x t square cos square x शुरू में सोचे तो नहीं समझा रहा क्या ले t किसको ले अगर थोड़ा समय आपको hint दू hint मतलब sin square x का derivative देखना क्या आएगा sin square x का derivative chain rule लगेगा 2 sin x और sin x का cos x होगा 2 sin x cos x sin 2x बन रहा है cos square x का करना 2 cos x cos x का minus sin x तो minus 2 cos x sin x again minus sin 2 x बन रहा है hint मिल गया मतलब इन दोनों का derivative परवला है a square b square constant है try करते है manage करने की मैंने क्या किया इस पूरे को ही t ले लिया क्योंकि दोनों terms में से मुझे sin 2 x मिल रहा है चलो करके देखते हैं वो तो मैं हवा में बात कर रहा था अब यहां पर लिखके देखते है dt by dx a square constant ऐसे ही है sin square x का derivative 2 आगया आगया sin x की power 1 हो गई फिर sin x का derivative cos x हो गया plus b square constant है cos square x में 2 आगया आगया cos x की power 1 हो गई फिर cos x का minus sin x है derivative समझा रहे है dt by dx यह क्या बन गया 2 sin x cos x sin 2 x a square sin 2 x यह minus भीच में आगया minus b square 2 sin x cos x again sin 2 x यह बन गया minus b square sin 2 x बहुत ही बढ़िया अब dt by dx मुझे क्या दिख रहा है भाई मैंने sin 2 x common ले लिया पीछे से ऐसे मुझे sin 2 x के साथ dx सही है ठीक है तो a square minus b square constant है constant को मैं dt के पास ले आता हूँ लो कौन सी बड़ी बात है यह तो sin 2 x के साथ यहाँ पर क्या आ गया dx आ गया लो बच्चो यह सही है integral पर आ गये integral पर आ गये denominator तो भाई t ले लिया था यह पूरा तो t हो गया sin 2 x dt क्या sin 2 x dx क्या दिख रहा है आप बोलो कि dt upon में a square minus b square तो क्या यह t हवा में लटका रहेगा अरे 1 upon t a square minus b square constant है बाहर आ गया integration के sign से integration किसका करना है 1 by t dt देखो अब lecture के last में अगर यह तुम्हें सोचना पढ़ रहा है तो फिर बहुत गलत बात है तो 1 upon t का integration क्या होगा बच्चो अरे लोग t plus c और वो जो t की प्यारी सी value थी वो यहाँ पर place कर दो वो value क्या है a square sin square x plus b square cos square x और plus c लगाना मत भूलना दो exercise आपके complete हो गई है 7.1, 7.2 प्रैक्टिस करो अच्छे से आगे types पढ़ते रहे हैं ठीक है अगला type trigonometric results का type है फिर standard integrals है तो सब sequence में चलता रहेगा यह सारी चीज़े उसमें use होगी तो इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लो दोनो exercise की ठीक है next class हम मिलते है thank you